बिसमिल्लाह रामार रखेम, असलाम अलेक्व और चुरेंट, माइम अब्दुल्बासित, I am your guided English teacher. The material of our today's lecture is lesson number 8. Lesson number 8 is about a narrow state, बाल बाल बढ़ जाना. बुन्यादी तोहर पर ये कहानी दो करेक्टर्स के गिर्ब गुंती है, एक जिराड, दूसरा देंग. जिराड एक ऐसा नुजवान है, जिसको दुश्मन उसके मुल्क हॉलेंट से निकाल देते हैं, और मजबूरां उसको फिर फ्रांस की तरफ जो है, वो सफर करना पड़ता है पना लेने के लिए, और जब वो वहां से हॉलेंट से फ्रांस की तरफ जा रहा हुता है, पैदल सफर के दौरां जंगलों से गुजरते हुए, पहारों से गुजरते हुए, तो रास्ते में उसकी मुलाकात डैनिस नामी एक शक्स से हो जाती है, डैनिस फ्रांस का ही एक फोजी होता है वो भी उस वक्त सफर में होता है कहीं जा रहा होता है दोनों की रास्ते में मुलागात होती है जब डैनिस को पता चलता है कि जिराड भी फ्रांस जा रहा है तो वो कहता है कि चलो फिरामी कठे ही सफर करते हैं अब सफर के दौरान जब वो जंगल से गुजर रहे होते हैं तो उसी जंगल में एक जगा थोड़ी देर आराम करने के लिए बैड़ते हैं तो उसी दौरान में उनको जाड़ियों में से किसी जानवर की आवास सुनाई देगी है अब जैसी देखते हैं तो उनको महसुस होता है कि कोई रीच है जो हम पर हमला करनेवाले है लहाज़ डैनिस के पास तीर कमान होता है क्यों उनको एक फ़र्जी होता है लہाज़ ये सारा इक फास्ती सामान मौ अपने साथ लेके चलता है ल необход वो उस तीर के जरीए उस पर अबला करने ता है और उसकु मार डाल है अब बात में पता चलता है कि वो बड़ा रीज नहीं था बलकि रीज का एक बच्चा था अब जिराठ को बड़ा अफसोस होता है कि हम नन्ने से रीज का बच्चे को मार डाला है अकेले तो दैनिज को भी अफसरोच तो होता है लेकिं हो कहता है बाई मिस्टेक हो गया वह मैं पता तो नहीं था कि ये रीज का बचा है हमारे लिए बेजरर है तो बाई मिस्टेक अब हमने इसको मार दिया तो इसके बाद और अपने सफर को तो दुबारा शुरू करते हैं अब अभी जा ही रहे होते हैं कि थोड़ी दूर गए होते हैं तो पीछे से उसी रीच की माज रहे है वो गुराती हुई उनकी तरफ बढ़ती है और उनको पता चल जाता है कि जाहरी बात है क्योंकि हमने इसके बच्चे को मारा है लेहाजा वो इंतकामी कारवाई के तोर पर अब हम पर हमला कर सकती है और हमें नुक्सान पहुचा सकती है लेहाजा दोनों भागते हुए अपनी जान बचाने के लिए मुक्तलिक दरख्तों के उपर चड़ जाते हैं एक दरख्त पर जिराड चड़ जाता है दोसे दरख्त पर डैनिस चड़ जाता है बाइचास डैनिस जिस दरख्त पर चड़ता है तो उसी दरख्त पर चड़ने की वो रीचनी भी कोशिश करती है और जिस दरख्त पर डैनिस चड़ता है वो इंतहाई कमजोर टैन्यों वाला दरख होता है लहाजा जिराड जब देखता है कि उसका दोस्ट डैनी मुश्किल में है और वो एक ऐसे दरख में चड़के है जिसकी शाख किसी भी टाइम तूंड सकती है और वो नीचे गिर सकता है और फिर वो उस पर रिशनी जो है वो हमला करतेगी लहाजा वो हिम्मत करता है और दरख से नीचे उतरता है और वो जो तीर कमान डैनिस वाँ छोड़ गया था उसको उठाता है और उस तीर कमान से वो उस रिशनी पर हमला कर देता है तीर उसको लगता है और वो जखमी होकर नीचे गिरती है जो ही जखमी होकर द्रग से वो नीचे गिरती है तो अब वो फिर जिराड के पीछे भाग पड़ती है जिराड अब भागता हुआ वापस उसी द्रग पे चड़ने की कोशिश करता है जो यह द्रग पे चड़ रहा होता है तो उसकी टांग को पकड़ने की कोशिच करती है और उसकी टांग को जखमी कर दे लिए बेराल वो बड़ मुश्किल से उपर चड़ जाता है उसी जखमी हालत में और फिर वो रीचनी भी उसी दरख के उपर जो है वो उसके पीछे चड़ने की कोशिश कर रही होती है अब उसनी तरफ जब डैनिस देखता है कि अब जिराड मुश्किल में लेहाजा वो फिर दरख से नीचे उतरता है वो ही तीर कमान जो वो जमीन पे चोड़ के बाग के होता है वो ही उठाता है और उस से उस रीचने को मार देता है अब वो वीचनी महीं में मर जाती है वो जिराड के दरख में चड़ावा होता है वो क्योंके जखमी हालत में होता है लहाज़ शदीद टांग पर उसकी जखम आ चुका होता है और वो अपना बैलनस पर कराब ने रख सकता और नीचे धराम से आके गिरता है और लकीली वो जो नीचे गिरता है तो उसी जगह पर गिरता है जहां रिशने पड़ी होती है उसके जिसन पर आके गिरता है लहाज़ा वो मजीद ज्यादा चोटों से या सर की चोट लगने से मौत भी वाकिया हो जाती है उससे बच जाता है लहाज़ा वो टैनिस जो है फिर वो उसकी बैंडिज करता है और फिर वहाज़ा से आके वो अपना बाकी मानदा सफ़ जो है वो शुरू कर देते हैं जिसमें उन्होंने फ्रांस में पहुंच ना होता है अब मैं इसी लेसन की अक्सरसाइज़ जो है वो आपको समझाता हूँ लेसन नमबर एट की जी अब ये लेसन नमबर एट की जो अक्सरसाइज़ हैं अब हम इनको देखेंगे पहली जो अक्सरसाइज है अब ये अक्सरसाइज फिनिश दीस सिंटेंस इस विद वर्ड फॉन दा पैसे इसी लेसन के अंदर जिस तरह से सिंटेंस इस्तमाब हुना है अब हुई अब ये लफाज हमने इस तमाब करके इस सक्सरसाइज पुफिल करना है नबर बन संटेंस है अलार्ग एड एड अद जो अब इर लेस इस आ फोरस्त नबर दो अब ये अधर संटेंस इस संटेंस है to be obliged to do something means to be forced to do it. 4. All men and animals were created by God. So they are called creatures. 5. To be afraid is to be in a state of fear. 6. To be about to die is to be on the point of death. Pahli blank to point आएगा उसके बाद off और पर death आजाएगा. 7. We fall over when we lost our balance. 8. To be distressed is to be upset. ये B exercise उसी से नीचे C exercise है. ये missing letter अब इसमें जो पहला missing letter है. वो है God. G के बाद who missing है. A missing है. God. Next word है. है नी. H के बाद E missing है. और A missing है. 3. Creature C. R के बाद E missing है और A missing है. उसके बाद four word है laugh. L के बाद A missing है. और A missing है. अगला word है fierce. F के बाद A missing है. नेच्स word 40. F के बाद O missing है इसमें और companion P के बाद इसमें A मिसिंग है तो इस तरह से यह missing letter की exercise जो है आपने फिल करनी है उसके बाद P no.45 पर जो exercise है finish these sentences using either to infinitive और bare infinitive अब यह grammar point तो इस बहुत important exercise है इसको अच्छे पर आद से समय है infinitive बुनियादी तोर पर क्या होते है basic form of verb is called infinitive वर्प की जो पहली form होती है उसको infinitive का रहता है standard क्वाम डिक्ष्टिज में अगर आप वर्प की form लिखे हुए देखेंगे तो हर वर्प की form से पहले to go, to run, to sing, to want लिखा हुआ है जब हम इस basic form of verb को sentences में इस्तमाल करते हैं तो उस वक्ष्ट ज्यादा तर जो basic form of verb के साथ तू लिखा हुआ होता है उसको हम skip कर दिया करते हैं लेकिन बाब बताब जाए उस sentence के अंदर verb की first form से पहले to लिखा हुआ होता है अब अगर उसको first form से पहले to लिखा हुआ हो तो उसको to infinitive कहा जाता है for example I want to help him अब इसमें जो main verb है तो tense के बारे के बता रही है hot है और यहां देखें जो help है इससे पहले to लिखा हुआ है लेहाजा यह जो verb है यह क्या है यह to infinitive है main verb हमारे पास hot है जब main verb मौदूद हो उसके साथ first form of verb आए उससे पहले to लिखा हुआ तो उसको to infinitive कहा जाता है इसको finite और non finite verb की कहा जाता है finite verb हो होती है जो tense के बारे में बताती है जैसे हमें present indefinite tense के बारे में बता रही है first form of verb है यह हम intense के बारे में लिखा आ रही उस sentence के अवाले से फर्दर information दे रही है तो इसको को infinitive कहेंगे दूसरा बेर infinitive बेर infinitive गया है जिसमें बर्द की first form आ जाए और उससे बहरे two इस्तमान ना किया हूँ अब example देखें विस सौर रखिंग अराई अब इसमें जो main verb है वो है सौर जो में intense के बारे मिस सौर रखिंग अराई अब यह जो आकर में first form of verb आ लिए इससे बहरे two इस्तमान लें किया हूँ को जब two इस स्वाल ने किया हुआ तो ये बियर infinitive है बियर infinitive का के मतलब है infinitive के बगए है यान कि बगए है ती को क्या तो यहांपके सौर ने पदा रहे है कि पास्ट रेस्ते उच्जिस हूआ हुआ हूए और ये हराय है, जो Damn तो है। आया हूँ ये फंतर इज़े रहे है टी पे हाये से। असकी तन ह कर दो किछा जाता है। गुरी आप्ससा इसी हाये से तो हम इसको देखते हैं I forgot to go there number 2 he hopes to get a job number 3 teachers bade us to solve the sum or number 4 a friend offered to give me his book or number 5 the policeman let the man go or next did you remember our last meeting number 8 nobody heard me to speak for him number 9 everybody refused to see him number 10 I won't let you miss this chance number 11 my father hopes to make me doctor or number 12 you will never make me feel sad تو اس طرح سے یہ ساری کے ساری exercise ہے اس کے بعد page number 46 پر missing letter ہے ہمارے پاس یہ میں missing letter بول دیتا ہوں آپ اس کو fill کر لیجئے گا number 1 ہے peace اس میں آئی اور ای مسنگ ہے next ہے deceive اس میں بھی آئی اور ای مسنگ ہے next ہے belief اس میں بھی آئی اور ای مسنگ ہے grief اس میں بھی آئی اور ای مسنگ ہے اور wait اس میں ای اور آئی مسنگ ہے اس کے بعد neighbor ای اور آئی مسنگ ہے relief اس میں بھی آئی اور ای مسنگ ہے ceiling ای اور آئی مسنگ ہے seize ای اور آئی مسنگ ہے sin اس میں آئی اور ای مسنگ ہے believe آئی اور ای مسنگ ہے rate ای اور آئی مسنگ ہے there اس میں ای اور آئی مسنگ ہے wired ای اور آئی layer ای آئی concede اس میں بھی ای آئی مسنگ ہے mistrieve जिसमें आई डी मिसिंग है, इस तरह से ये मिसिंग लेडर की एक्सराइज आपने फिल करनी है, तो उमीद करता हूँ कि ये लेसन नमपर एड का की मुकमल सुर्ट आपको इसका फुलासर समझा आ गया होगा, और तमाम एक्सराइज भी बने आपको करवा दिया हैं, समझा आ अगया होगा, तो इस नेक्ट लेसन इंचाहला हम अगले लेक्टर में डिसकस करेंगे,